दोस्तों अगर आप भी अपने यूटूब चैनल इस साथ Google AdSense एकाउन बार-बार लिंक कर रहे हैं लेकिन बार-बार डिस अप्रूब हो जा रहा है तो ये वीडियो आपको ध्यांस देखना चाहिए दोस्तों आपको पता है कि टैक्नो गुर्दय चैनल पर आपको monetization step to error problem का हर एक तरीके से solution बताया जाता है तो ये भी वीडियो दोस्तों मैं इसी के topic के उपर बना रहा हूँ ताकि आपके पास अगर ऐसी problem हा रही है तो आप इस वीडियो की help से अपनी problem solve कर पाएं दोस्तों आज हमर पास जो चैनल आया वो चैनल में आपको दिखा देना चाता हूँ ये चैनल है दोस्तों English EG story करके और इनकी step to error problem मैं solve करके इस वीडियो में दिखाऊंगा उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता देना चाता हूँ कि किसी को भी चैनल पर कोई भी problem आ रहे है चाहे वो monetization ये step to error problem हो या Google AdSense में identity verification, address verification या आपका appeal later नहीं आ रहा है आपका US tax form में कोई दिक्कत है, bank account लिंक करने में कोई दिक्कत है तो आप टैकनू गुर्देओं को Instagram पर follow कर सकते हैं वीडियो के description में Instagram का link दिया गया है चैनल के about में भी आपको Instagram का link मिल जागा, वहाँ से click करके follow कीजिगा ताकि fake account को follow करने से बचें और हाँ दोस्तों चैनल का Gmail और password देने से पहले एक बार हमें वीडियो कॉल करके confirm करें ताकि आपको यकीन हो जाए कि आपनी real टैकनो गुर्देओं को ही अपनी चैनल का Gmail और password दे रहे हैं या किसी fake या scam account को दे रहे हैं जिससे दोस्तों आपका channel hack होने से बच जाएगा अगर आप बीना जो है जाने पैचाने किसी को Gmail और password देते हैं चैनल hack होता है तो गलती आपकी होगी तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं शुरू वीडियो को लाइक करके अपनी दोस्तों साथ सेर करते जीगा और चैनल पर पहली बार आएं तो सब्सक्राइब करकर बेड़ बढ़ना पाते जीगा क्योंकों दोस्तों में YouTube से लेटेड हर अपडेट को पर वीडियो लाता हूँ तो चलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों इस चैनल पर आप देख सकते हैं step on done है step to mirror आ चुका है और यहां पर दोस्तों जो problem है वो आप देख सकते हैं your associated adsense for YouTube account वाज disapproved मतलब कि जो Google Adsense एकाउंट चैनल साथ लिंक कर रहे थे वो disapproved हो चुका है और यहां पर दोस्तों fix in adsense for YouTube change association का दो option दे रहा है और मैं यहां पर आपको एक warning देना चाहता हूं कि अगर आप गलती से इसको कई बार सही करने की कोशिस करते हैं तो यह option 32 days के लिए block भी हो जाता है क्यों दोस्तों Google Adsense account की policy है एक बार चैनल साथ Google Adsense account link होने के बाद 32 days के लिए change option जो है block कर देता है तो यहां पर error को solve करने में लोग बार बार इसको block कर दे रहे हैं और 32 दिनों का इंतजार करना पड़ा है तो आप कहीं और मचाएगा ठैकनो गुर्दे के पास आएगा समय रहते problem solve कर देंगे ठीक है तो यहां पर दोस्तों आप देख सकते हैं fix in adsense for youtube change association का दो option है तो यहां पर दोस्तों हम fix in adsense for youtube के option पर क्लिक करते हैं देखते हैं क्या open होता है तो यहां पर google adsense को sign in कर लेते हैं तो यहां पर आप देख सकते हैं चैनल के gmail से google adsense account नहीं है सही बात यह है कि इन्नोंने channel के gmail से google adsense account नहीं बनाया था तो इनका जो google adsense account है दोस्तों आप यह देख सकते हैं यहां पर इन्नोंने दूसरे gmail से google adsense account बनाया था जो कि disapproved हो चुका है यहां पर आप देख सकते हैं your account was not approved दोस्तों बार बार अगर आपको ऐसी problem आ रही है तो उसका solution इस video की मदद से कर लेजीगा आपकी problem solve हो जाएगी दोस्तों आपको करना क्या है step by step ध्यान से देखते चलिए दोस्तों जब भी google adsense account disapproved होता है इसका मतलब की पहले से अलड़ी कोई आपका google adsense account है जिससे की वो match कर रहा है और आपका नया वाला account disapproved हो जा रहा है तो इसका मतलब दोस्तों की इस google adsense account को हमें करना पड़ेगा close तभी जो है हम अपना एक नया google adsense account channel साथ कर पाएंगे link चलिए कैसे करना है वो मैं आपको दिखा देता हूँ तो दोस्तों इस google adsense account को close करने के लिए आपको यहाँ पर account में आना है और यहाँ पर setting में आना है और account information के page पर चले जाना है यहाँ पर दोस्तों आपको google adsense account close करने को option मिल जाएगा आपको नीचे आना है close account को उपर click करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको options rate कर लेना है यह adsense और adsense for youtube और यहाँ पर आपको close my account के button पर click कर देना है और आपका google adsense account हो जाएगा close उसके बाद दोस्तों आपको अपनी channel के step 2 वाले page पर आ जाना है और यहाँ पर change association के button पर click करेंगे उसके बाद दोस्तों यहाँ पर step 2 का option आजाएगा यहाँ पर दोस्तों हमको no I don't have an existing account को पर click करना है क्योंकि पहले से हमारा कोई adsense account नहीं है हम यहाँ पर एक नया google adsense account चैनल के साथ link करने वाले है ठीक है continue के button पर click कर देना है दोस्तों उसके बाद दोस्तों यहाँ पर choose an account के option में use another account को select करेंगे और यहाँ पर create account को click करकर एक नया google adsense account के लिए यह gmail account बनाएंगे ठीक है तो यहाँ पर चले create account को button पर click करते हैं for my personal use को हम select कर लेते हैं और यहाँ पर दोस्तों create a google account first name last name और उसके बाद next पर click करना है उसके बाद दोस्तों date of birth यहाँ पर आपको select करकर gender select करकर next पर click कर देना है उसके बाद दोस्तों आपर get a gmail address institute के उपर click करेंगे और यहाँ पर create your own gmail address को select करेंगे और यहाँ पर दोस्तों अपने gmail का username बनाकर next पर click करेंगे उसके बाद दोस्तों आपर strong password बनाएंगे दोनों box में same password डालकर next पर click करेंगे उसके बाद दोस्तों इसको हम skip करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो जीमेल अडरेस सो कर रहा है नेम सो कर रहा है नेक्श पर हम क्लिक कर देंगे और दोस्तों privacy and terms का option आएगा हम यहाँ पर नीचे आकर I agree बटन पर क्लिक कर देंगे दोस्तों यहाँ पर let's get you started का page आएगा यहाँ पर आपको country अपना select कर लेना है मैं यहाँ पर इंडिया को select कर लेता हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पर नीचे जो है I have read and accept the agreement को चेक करकर आपको setup account की बटन पर क्लिक कर देना है उसके बाद दोस्तों adsense for youtube का page आजागा और यहाँ पर customer information आपको fill करना है यहाँ पर account type दोस्तों आपको individual लखना है अगर आपने personal यूज के लिए Google Adsense account बना रहे है अगर business organization या किसी school या किसी public sector के लिए आप अपना Google Adsense account बना रहे है और आपके पास business document है तो आप यहाँ पर business type select कर सकते हैं name and address में दोस्तों आपका name और address fill करकर आपको submit पर click कर देना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर last में OTP डालकर आपको submit कर देना है और आपका जो है account review के लिए चला जाएगा दोस्तों Google Adsense account में सारी details इस तरीके से आपको fill करकर apply करना step 2 को और Adsense आपका review में जाने के बाद कम सकम एक से डेड़ सबता में य चला जाएगा ठीक है जो यहाँ पर error so कर रहा था उसके बाद one week के बाद दोस्तों यह जो है अपर होने के बाद step 2 done हो जाएगा तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते है step 2 in progress में चला गया बस हमें wait करना है तो दोस्तों अगर आपको भी इस तरीके की problem आ रही है तो आप इस वीडियो से solve कर सकते हैं और अगर आपकी problem खुझ से solve नहीं हो रही है तो आप टैकनो गुर्दयों को इंस्टाग्राम पर contact कर सकते हैं वीडियो की description में इस्टाग्राम का link दिया गया या चैनल के about में भी आपको इंस्टाग्राम का link मिल जागा वहाँ से क्लिक करके ही follow कीजिगा क्योंकि बहुत सारे scammer जोए fake account बना रहे है fake account को follow करने से बचिएगा real techno गुर्दयों को follow कीजिगा और वीडियो कॉल कर के ही channel का gmail और password देजिगा ताकि आपका channel hack होने से बस सके और बीना वीडियो कॉल के अगर channel का gmail और password देते हैं और आपका channel hack होता है तो जिम बंदे मातर हम